चलिए स्टूडेंट्स हम लोग question number एट को सॉल्व करते हैं। देखिए question number एट में क्या कहा जा रहा है। स्टूडेंट्स आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। इसमें कह रहा है कि प्रमेय 6.2 का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। याद कीजिए कि आप कक्षा नौ में ऐसा कर चुके हैं, तो आप लोग अगर याद कर सकते हो तो याद कर लीजिए, नहीं तो कक्षा नौ की बुक में आप लोग इसको देख लेना। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसमें कह रहा है कि प्रमेय 6.2 का प्रयोग करते हुए, तो प्रमेय 6.2 क्या है, सबसे पहले आप लोग इसको याद कर लीजिए। प्रमेय 6.2 क्या है, जो हमारी थेल्स प्रमेय है, थेल्स प्रमेय का जो विपरीत वाला है, समझिए हमारे पास कोई त्रिभुज इस तरीके से है, ए त्रिभुज ए बी सी है, क्या है, ए त्रिभुज ए बी सी है, और ए जो भुजा बी सी है, बी सी के समांतर एक रेखा क्या है, डी ई है। सबसे पहले हम लोग थेल्स की जो फर्स्ट प्रमेय है 6.1 प्रमेय उसको देख लेते हैं, उसके बाद इसका विपरीत क्या है उसको देख लेंगे, दोनों आप लोग समझ लीजिए। बीसी के समांतर कोई रेखा डीई है, तो ये जो रेखा डीई है ए ए बी और एसी को समान अनुपात में विभाजित करती है, यही थेल्स प्रमेय क्या है, थेल्स का जो प्रमेय 6.1 है, यही थेल्स प्रमेय या फिर आप लोग कह सकते हो प्रमेय 6.1 है। तो थेल्स प्रमेय होता क्या है इसको समझ लीजिए, आप लोग यही समझिए थेल्स प्रमेय, ठीक है। 6.1, 6.2 इसको समझते रहिए थेल्स प्रमेय। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये जो रेखा डीई है ए बी और एसी को समान अनुपात में विभाजित करेगी, समान अनुपात में विभाजित करेगी। इसके कहने का मतलब क्या है कि एडी और बीडी का जो अनुपात है, लिखिए एडी और बीडी का जो अनुपात है वो बराबर होगा किसके, एई और सी के। इतनी बात स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए, यही हमारी क्या है, थेल्स प्रमेय है। चलिए अब हम लोग इसके विपरीत बात करें। विपरीत बात करने का मतलब है, समझिए इस तरीके से हमारे पास कोई त्रिभुज है और एक त्रिभुज ए बी सी है। अब कोई रेखा, देखिए अब हम समांतर की बात नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कोई रेखा डीई भुजा ए बी और ए सी पर स्थित है। कोई रेखा डीई, कोई रेखा डीई भुजा ए बी और ए सी पर स्थित है। अब अगर क्या हो जाए, एडी और बीडी का जो अनुपात है, देखिए अब अगर एडी और बीडी का अनुपात बराबर हो जाए एई और सीई के, तो हम क्या कहेंगे, यहां से समझ रहे हो ना आप लोग, एडी और बीडी, देखिए ए वाला और इसका जो अनुपात है वो बराबर हो जाए एई और सी के, तो इस केस में क्या होगा, ये जो रेखा डीई है वो समांतर हो जाएगी किसके, बीसी के। तो लिख लीजिए इस केस में जो डीई डी है, डीई है वो समांतर हो जाएगी बीसी के। तो यही इसे हम लोग थेल्स प्रमेय कहते हैं या फिर प्रमेय 6.1 कहते हैं, और इसे प्रमेय 6.2 या फिर थेल्स का विपरीत प्रमेय कहते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस प्रमेय को समझ गए होंगे। चलिए इसी का यूज करके हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए क्या होगा, इसको इरेज कर दें स्टूडेंट्स। चलिए देखिए क्वेश्चन में कह रहा कि एक त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर है। तीसरी भुजा के क्या है, समांतर है। कुछ इस तरीके से देखिए, एक त्रिभुज हो गया, त्रिभुज के किन्हीं दो भुजाओं, किन्हीं दो भुजाओं, हमने भुजा क्या ले लिया, ए बी भुजा ले ली, भुजा ए बी और ए सी पर दो बिंदु हो गए, और ए बिंदु कैसे है, मध्य बिंदु है। रेखा जो ए बी है, ए बी का मध्य बिंदु क्या है, डी है, और यहाँ पे ये जो रेखा ए सी है, ए सी का मध्य बिंदु क्या है, ई है। हमें दिखाना है, हमें सिद्ध करना है क्या कि ये जो तीसरी भुजा है, यहाँ पे देखिए ये तीसरी भुजा क्या है, बी सी है, तीसरी भुजा इसके समांतर है, हमें यही दिखाना है। मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, यहाँ से समझ लीजिए, मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, तो ये मध्य बिंदु हो गए, इनको मिलाने वाली ये रेखा हो गई, और कह रहा कि तीसरी भुजा के समांतर होती है, तीसरी भुजा यही है, हमें इसके समांतर दिखाना है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग सॉल्व करते हैं। हमें जो दिया हमने राइट कर लिया, डी और ई और रेखा ए बी और ए सी पर स्थित मध्य बिंदु है। अब डी और ई रेखा ए बी और ए सी पर स्थित मध्य बिंदु है, तो यहाँ से आप लोग क्या हो जाएगा, आप लोग देखिए क्या हो जाएगा, ए वाली जो दूरी है बराबर हो जाएगी इसके, यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो हमारा ए डी है वो बराबर हो जाएगा बी डी के। तो लिख लीजिए ए डी बराबर होगा किसके, बी डी के। और देखिए यहाँ से इतनी जो दूरी है ये मध्य बिंदु है, तो इस तरफ की और इस तरफ की दूरी बराबर होगी, तो ये देखिए क्या हो जाएगा, ए ही हमारा बराबर हो जाएगा सी के। तो इस बात को भी आप लोग लिख लीजिए, ए ई बराबर सी। इसको आप समीकरण नंबर एक मान लीजिए, इसको समीकरण नंबर दो मान लीजिए। इतना समझ गए स्टूडेंट्स आप लोग। चलिए हमें दिखाना है कि ये जो डीई है समांतर है किसके, बी के, बीसी के।
डीई समांतर बीसी। चलिए वो लोग इसको सिद्ध करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। चलिए अब आप लोग देखिए, हमें इसको इसके समांतर दिखाना है, तो समांतर कब होगा? जब एडी और बीडी का जो अनुपात है, यहाँ पे प्रमेय 6.2 का यूज हम कर रहे हैं, एडी और बीडी का अनुपात बराबर आ जाए एई और सी के अनुपात के, जो थेल्स की प्रमेय है विपरीत वाली, उसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, ये जो बीसी, ये जो डीई है वो समांतर हो जाएगी बीसी के। तो यहाँ पे आप लोग राइट करिए, तो देखिए क्या हो जाएगा, त्रिभुज ए बी सी में लिखिए, त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में क्या होगा, थेल्स प्रमेय अप्लाई कर दीजिए। ए बी सी में A D upon B D is equal होना चाहिए किसके, ए और सी के, ए सी। अब यहां से देखिए, इसको हम मान ले रहे हैं क्या, समीकरण नंबर तीन, और लिखिए समीकरण एक दो तथा तीन से, समीकरण एक दो तथा तीन से क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आप लोग देखिए। अब यहाँ पे देखिए तीन यहाँ पे है, इसको राइट करिए, तीन यहाँ पे लिख लीजिए। देखिए और एडी अपॉन बीडी है, तो यहाँ पे बीडी के स्थान पे हम लोग क्या लिखेंगे, समीकरण एक से एडी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे लिख दीजिए, हो जाएगा AD upon AD is equal to AE. और देखिए यहाँ पे अपॉन में सीई है और सी के स्थान पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, एई, तो लिख दीजिए एई। और यहाँ से देखिए जो हमारा अनुपात है क्या आ गया, one upon one is equal to one upon one. A D और बी डी का जो अनुपात है बराबर आ गया है ए ई अपॉन सी के, तो इसलिए हम कह सकते हैं, इसलिए प्रमेय 6.2 से 6.2 से जो डीई है वो समांतर है बीसी के। तो स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए होंगे, इसी तरीके से हमारा क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। हमें यही दिखाना था कि ये जो तीसरी भुजा है मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के क्या होता है, समांतर होता है। तो चलिए स्टूडेंट्स अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है।
तो स्टूडेंट्स आप लोग इस प्रश्न को देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, कह रहा है कि ए बी सी डी एक समलंब है जिसमें ए बी समांतर क्या है, डी सी है। तो यहाँ पे देखिए A B, A B C D क्या है, एक समलंब है और इसमें जो ए बी है वो समांतर है डी सी के। ये जो भुजा ए बी है ये समांतर है डी सी के तथा इसके विकर्ण परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। इसके अगर विकर्ण की बात करें तो यही इसका विकर्ण है, ए इसका विकर्ण है, देखिए ए सी और बी डी आपस में एक दूसरे को बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। दर्शाइए कि A O upon B O is equal to C O upon D O है। हमें दिखाना है A O upon B O is equal to C O upon D O है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान से देखिए हमें क्या क्या दिया है। हमें दिया है ए बी सी डी एक समलंब है जिसमें ए बी समांतर डी सी है, इतना दिया है। हमें दिखाना क्या है, A O upon B O is equal to C O upon D O. तो स्टूडेंट्स इसको हल करने के लिए हमें छोटी सी रचना करनी पड़ेगी, तो आप लोग रचना कर लीजिए। ये जो ई ओ है, हमने ई ओ ड्रॉ किया किसके समांतर, ए बी के समांतर। ए बी के समांतर हमने ई ओ ड्रॉ किया, तो यहाँ पे लिख लीजिए ई ओ समांतर ए बी। अब थेल्स प्रमेय अप्लाई करेंगे। थेल्स प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा, आप लोग त्रिभुज इसमें देखिए, त्रिभुज डी ए बी में, त्रिभुज डी ए बी में आप लोग डी ए बी को देखिए, इसी में इसमें हम लोग थेल्स प्रमेय अप्लाई कर सकते हैं। देखिए डी ए बी, इसमें आप लोग देखिए डी ए बी में आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें आपको क्या दिख रहा है, ये जो ई ओ है ए समांतर है बी ए बी के, ई ओ समांतर है ए बी के, तो यहां से क्या हो जाएगा देखिए डी ई और ए ई का जो अनुपात है, डी ई और ए ई का जो अनुपात है वो बराबर किसके होगा, डी ओ और बी ओ के। यहाँ पे राइट कर लीजिए डी ओ अपॉन में बी ओ। अब नेक्स्ट देखिए आप लोग, अब यहां से ई ओ समांतर ए बी है, देखिए ये जो ई ओ है ये समांतर ए बी है और हमें यहाँ पे दिया है ए बी समांतर किसके, डी सी के। ए समांतर जब इसके है, यहां से समझिए हमें दिया है ई ओ समांतर किसके है, ईओ समांतर हमने ए बी ड्रॉ किया है और जो हमारा ए बी है वो समांतर किसके है, डी सी के है। तो ये जो ईओ हमने रचना करी ये समांतर किसके हो जाएगा, डी सी के। तो यहां से लिखिए ईओ समांतर ए बी है और ईओ समांतर ए बी है और हमें दिया है, हमें दिया है ए बी समांतर डी सी, इसलिए क्या हो जाएगा, ये जो ईओ है ये समांतर डीसी के हो जाएगा। इतनी बात स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए। अब देखिए, अब ए जो ईओ है ए समांतर डीसी के हो गया है। अब हम लोग देखेंगे त्रिभुज, देखिए ए डी सी में, अब आप लोग इस वाले त्रिभुज में देखिए, अब आप लोग इस वाले त्रिभुज में देखिए ए डी सी में, क्या ए डी सी में थेल्स प्रमेय हम लोग अप्लाई कर सकते हैं? आप लोग सोचिए। इसमें देखिए ए डी सी में, ए डी सी में, ए डी सी में क्या है, ये जो ईओ है, ये जो ईओ है वो समांतर किसके आ चुका है, डीसी के। तो यहां से क्या होगा, ए ई और डी का जो अनुपात है, देखिए ए ई और डी का जो अनुपात है वो बराबर होगा किसके, ए ओ और सी ओ के। यहाँ पे लिखिए ए ओ और सी ओ के अनुपात के बराबर है। अब हमें दिखाना क्या है, इसको देख लीजिए, ए ओ अपॉन बी ओ में दिखाना है। देखिए यहाँ पे हमारे पास डी अपॉन ए ई है, यहाँ पे हमारे पास ए ई अपॉन डी है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग चेंज करेंगे और इसका व्युत्क्रम ले लेंगे, ठीक है। इसका क्या ले लेंगे, व्युत्क्रम ले लेंगे। इसका व्युत्क्रम लीजिए, ए ई अपॉन क्या हो गया, डी ई। यहाँ से क्या हो जाएगा, B O upon D O, और इसको हम मानेंगे समीकरण नंबर एक। और यहाँ से देखिए A E upon D is equal to A O upon C O, और इसको हम लोग मानेंगे समीकरण नंबर दो। अब आप लोग देखिए समीकरण एक तथा दो से क्या हो जाएगा, समीकरण एक और दो से देखिए, समीकरण एक और दो से एक और दो से क्या हो जाएगा स्टूडेंट, देखिए यहाँ से ए ई अपॉन डी का जो मान है उसको उठा करके हम लोग समीकरण दो में रख दें, तो रखिए ए ई अपॉन डी के स्थान पर लिखिए बी ओ अपॉन में D O is equal to A O upon में यहाँ पे क्या हो जाएगा सी ओ। और हमें देखिए प्रूफ क्या करना है, A O upon B O prove करना है। तो यहाँ से देखिए इसको हम यहाँ भेज देंगे और इसको देखिए यहाँ पे भाग के साथ है तो यहाँ पे आएगा गुणे के साथ हो जाएगा। देखिए कैसे हो जाएगा, ए सी ओ यहाँ पे भाग के साथ है, यहाँ पे आएगा गुणे के साथ हो जाएगा, सी ओ हो जाएगा इस तरीके से और यहाँ पे हो जाएगा डी ओ, और इधर क्या हो जाएगा देखिए ए ओ और ए बी ओ क्या कहाँ पे चला जाएगा नीचे, इस तरीके से हो जाएगा। और देखिए क्या हमें यही दिखाना है, आप लोग ध्यान से देखिए, हाँ हमें दिखाना है ए ओ अपॉन बी ओ। चलिए लिख दीजिए, यहाँ पे लिख देते हैं A O upon B O is equal to C O upon में डी ओ। तो स्टूडेंट्स यही हमें प्रूव करना था, A O upon B O is equal to C O upon D O हमारे पास आ चुका है और यही क्या करना था हमें प्रूव करना, प्रूव करना था। तो हमारा क्या हो चुका है, प्रूव हो चुका है। तो यहाँ से आपको यहाँ पे राइट करना है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इस प्रश्न को सॉल्व किया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और देखते हैं इसका नेक्स्ट क्या है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिए, देखिए क्या कह रहा है दस नंबर, एक चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण परस्पर बिंदु ओ इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि A O upon B O is equal to C O upon D O है। दर्शाइए कि ए बी सी डी एक समलंब है। अभी अभी हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किया उसी पर बेस्ड है, उसमें हमें ए प्रूव करना था, लेकिन इसमें हमें क्या प्रूव करना है कि जो आकृति है, जो चतुर्भुज है वो एक समलंब है। इसमें हमें समलंब दिखाना है स्टूडेंट। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो हमने ए बी सी डी एक चतुर्भुज ड्रॉ कर लिया इस तरीके से, और लिख लीजिए चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण परस्पर बिंदु ओ पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि यहाँ पे दिया है किस प्रकार प्रतिच्छेद कर रहे हैं, तो राइट कर लीजिए। हमें दिया क्या है, A O upon B O is equal है सी ओ अपॉन डी ओ के।
हो गया स्टूडेंट्स, हमें इतना दिया है और हमें क्या दिखाना है, हमें दिखाना है ए बी सी डी एक समलंब है। आप लोग सोचिए समलंब दिखाने के लिए हम लोग कैसा क्या करें कि इसे हम लोग इस चतुर्भुज को समलंब दिखा दें। समलंब की प्रॉपर्टी आपको पता होगी तभी आप सॉल्व कर पाइएगा। तो इसके लिए देखिए, अगर हम दिखा दें जो हमारा ए बी है वो समांतर हो जाए किसके, सी डी के, ए बी समांतर सी डी हो जाएगा तो ये जो चतुर्भुज है ये समलंब सिद्ध हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमें एक छोटी सी रचना करनी पड़ेगी, आप लोग रचना कर लीजिए। हमने रचना किया, हमने एक लाइन ईओ ड्रॉ करी, ईओ खींचा। ये जो ईओ है ये समांतर है किसके, ए बी के। तो लिख लीजिए ईओ समांतर ए बी खींचा, प्रमाण ईओ समांतर ए बी, इसलिए प्रमेय थेल्स प्रमेय के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा। अब आप लोग यहाँ पे समझिए, ये जो ईओ है ध्यान से देखिए, ईओ समांतर है किसके, ए बी के। तो हम लोग किस त्रिभुज में देखेंगे, देखिए इस त्रिभुज में डी ए बी में, आप लोग इस त्रिभुज में देखिए डी ए बी में, देखिए डी ए बी में क्या हो जाएगा, लिखिए त्रिभुज डी ए बी में। अब डी ए बी में क्या होगा स्टूडेंट्स, आप लोग सोचिए, थेल्स प्रमेय अप्लाई हो जाएगी तो थेल्स प्रमेय अप्लाई करिए। देखिए यहाँ से डी ई और ए ई का जो अनुपात होगा, लिखिए डी ई और ए ई का जो अनुपात होगा वो बराबर किसके होगा, डी ओ और बी ओ के, डी ओ और बी ओ के। तो यहाँ पे देखिए डी ओ बी ओ है और यहाँ पे देखिए सी ओ अपॉन डी ओ, इसको हम लोग क्या कर लें, इसका व्युत्क्रम ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, बी ओ, हमें जो दिया है हम उसी में कर रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग चेंज करना पड़ेगा ना। यहाँ पे लिख दीजिए B O upon A O is equal to D O upon में सी ओ, और इसका हमने क्या लिया है, व्युत्क्रम लिया है, व्युत्क्रम। अब यहाँ पे इसको हम लोग मान लेंगे समीकरण नंबर एक और इसको मान लेंगे क्या, समीकरण नंबर दो। अब स्टूडेंट देखिए समीकरण एक तथा दो से क्या हो जाएगा, लिखिए समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से, एक तथा दो से क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप लोग देखिए डी ओ अपॉन सी ओ, यहाँ पे फिर से देखिए डी ओ अपॉन सी ओ, हमें चाहिए क्या डी ओ अपॉन बी ओ, क्योंकि यहाँ पे डी ओ अपॉन बी ओ है। इसका हमने व्युत्क्रम लिया, बी ओ अपॉन ए ओ हो गया और डी ओ अपॉन सी ओ हो गया। स्टूडेंट फिर से आप लोग देखिए, अब हमें डी ओ अपॉन बी ओ चाहिए, इसको यहाँ पे भेजिए, इसको यहाँ पे भेजिए। देखिए एक स्टेप हम लोग और सॉल्व करेंगे, एक स्टेप हम लोग और सॉल्व करेंगे। चलिए इसको हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, तो यहाँ से क्या हो जाएगा सी ओ, इसको आप ऊपर भेजिए ना, सी ओ यहाँ पे हो जाएगा ए ओ इज इक्वल टू हो जाएगा डी ओ अपॉन में बी ओ, और इसको मान ले रहे हैं समीकरण नंबर एक, ऐसा हम लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से समीकरण एक से डी ओ और बी ओ का मान हम लोग समीकरण दो में रख देंगे, तो लिखिए, रख दीजिए मान। यहाँ पे क्या हो जाएगा डी ई अपॉन में ए ई इज इक्वल हो जाएगा किसके, सी ओ अपॉन में ए ओ के, और इसको मान लीजिए क्या समीकरण नंबर तीन। अब यहाँ पे देखिए ये जो समीकरण नंबर तीन है क्या दिखा रहा है, यहाँ से देखिए ये समीकरण नंबर तीन क्या दिखा रहा है। अब इसे समलंब दिखाने के लिए हमें ए बी समांतर सी डी दिखाना है, और यहाँ पे देखिए आप लोग ए बी समांतर सी डी कब होगा, इसके लिए क्या होना चाहिए। देखिए अब समझिए हमारा ए बी समांतर सी डी हो गया, ये जो ए बी है वो समांतर सी डी है, ए बी समांतर सी डी, तो ए वाला ए देखिए ये जो ई ओ है ए बी तो समांतर इसके हो जाएगा, ए इसके समांतर हो जाएगा, तो हम लोग देखेंगे किसमें, त्रिभुज ए डी सी में। ए डी सी में क्या होगा, अगर ए ई, यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर ए ई अपॉन डी ई, देखिए ए ई अपॉन डी ई का अनुपात बराबर हो जाए ए ओ अपॉन सी ओ के, ए ओ अपॉन सी ओ के, ए ई अपॉन डी ई बराबर हो जाए ए ओ अपॉन सी ओ के। तो ये जो ई ओ है वो समांतर हो जाएगा डी सी के। ये अगर हमें ए मिल रहा है तो ए रेखा समांतर होगी इसके, तभी तो हमें ए अनुपात बराबर मिल रहा है। तो यहाँ से जो ईओ है वो समांतर हमारा सिद्ध क्या हो गया डीसी के, ईओ समांतर डीसी हो गया। अब हमने ईओ समांतर ए बी रचना करी थी तो ईओ हमारा ए बी के समांतर होगा। जब ईओ डीसी के समांतर है, ईओ ए बी के समांतर है, तो ए जो ए बी और डीसी के समांतर होगा कि नहीं होगा, हो जाएगा। तो अब आप लोग यहाँ पे देखिए ए क्या दिखा रहा है, डीई अपॉन ए ई, इसको हम लोग इसका व्युत्क्रम ले लीजिए आप, इसका व्युत्क्रम व्युत्क्रम ले लीजिए, क्या हो जाएगा ए ई अपॉन में डी ई is equal हो जाएगा ए ओ अपॉन में सी ओ। और यहाँ पे देखिए समीकरण तीन क्या है, देखिए A E upon D E, A E upon D is equal to A O upon C O. A दिखा रहा है कि ये जो ई ओ है वो समांतर किसके है, ई ओ समांतर किसके है, देखिए ई ओ समांतर हमारा है डी सी के, लिख दीजिए समीकरण तीन, चलिए यहीं पे लिख देते हैं समीकरण तीन से तह दिया गया चतुर्भुज एक समलंब है। समझ गए स्टूडेंट्स आप लोग, ईओ समांतर ए बी, ए बी समांतर डी सी, जब ईओ समांतर ए बी है और ईओ समांतर डी सी है तो ए बी समांतर डी सी हो जाएगा, और जब ए बी सम ए बी समांतर क्या हो जाएगा डी सी।
ए बी समांतर क्या हो जाएगा? डी सी। और जब ए बी समांतर डी सी है तो ये सिद्ध हो गया कि दिया गया जो चतुर्भुज है वो क्या है? एक समलंब है। तो my dear students, इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.